इस फ्रेम में चार चित्र हैं। पहले चित्र में नीति पहिया कुर्सी के लिए आरक्षित जगह पर अपनी पहिया कुर्सी को बांधकर बैठी है और रोहन अपनी बात जारी रखते हुए कह रहा है।
जैसे कि बूढ़े लोग, दिव्यांगजन, गर्भवती महिलाएँ या वह लोग जो किसी वजह से आसानी से चल नहीं पा रहे, अ, जैसे तुम, तो उनके लिए यह सीटें आरक्षित हैं। इसके साथ ही व्हीलचेयर वाला यह विशेष स्टिकर बताता है कि इस खाली जगह पर व्हीलचेयर का प्रयोग करने वाले अपनी व्हीलचेयर को लॉक करके सुरक्षित रूप से यात्रा कर सकते हैं। तुमने सड़कों और रास्तों पर पीली अथवा भूरे रंग की उभार वाली टाइलें भी तो देखी होंगी। यह टैक्टाइल पथ है। जो देख नहीं सकते उन्हें इससे मदद मिलती है। यह देखो प्रिया, बस में यहाँ स्पीकर भी लगा है। यह उन लोगों को आने वाले बस स्टॉप के बारे में बताएगा जो देख नहीं पाते हैं और उन लोगों की भी मदद करेगा जो बातों में लगकर अपने बस स्टॉप पर उतरना भूल आगे निकल जाते हैं। इसे कहते हैं ऑडियो घोषणा। स्पीकर के साथ ही लगा है यह इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले, जिसकी अलग-अलग रंग की ब्लिंकिंग यानी कि जलने बुझने वाली लाइट दिखाती है कि कौन सा स्टॉप आने वाला है और कौन सा चला गया।
दूसरे चित्र में टेक्टाइल रास्ते दिखाए गए हैं। तीसरे चित्र में रोहन प्रिया को बस में लगा स्पीकर दिखा रहा है। चौथे चित्र में स्पीकर के साथ लगा इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले दिखाया गया है।
और प्रिया और नीति रोहन से बात कर रही हैं। नीति कह रही है,
वाह, रोहन, तुम तो छुट्टियों में बहुत स्मार्ट हो गए हो।
प्रिया सोचती है।
वाकई स्मार्ट है। यहाँ तक कि रोहन को भी टेक्टाइल के बारे में पता है। मुझे भी सीखना पड़ेगा और जल्द ही।
कुछ समय बाद वे स्कूल पहुँच जाते हैं।